नवसकार मैं रविश कुमार मुझे पता है कि आप में से जाधा तर लोग क्रिकेट के बेहद शौकीन हैं मेरी तरह नहीं मैं कुछ कम हूँ लेकिन यह भी यकिन है कि क्रिकेट की तमाम बारिकियों के जानकार होने के नाते आप ये भी जानते होंगे कि ये वो खेल है जिसमें हवा पर भी नजर रखी जाती है लेकिन इसी खेल में कुछ ऐसे खिलाडी कूद जाएं जो देखने की शमता में औरों की तुलना में कुछ कमजोर हो लेकिन कमाल कुछ ऐसा कर दें कि हर कोई प्रधान मंतरी के दफ्तर से लेकर न्यूस चैनल के रिपोर्टर तक फोन करने लगे कि भाई ये कौन लोग हैं जिनोंने पाकिस्तान की टीम को हराया है और विश्वकप जीत लिया है तो आज हम आपके सामने पेश करते हैं भाहिंदुस्तान के ब्लाइंड क्रिकेटर्स को जिनोंने अभी साउथ अफरिका में पाकिस्तान की टीम को हराया है स्कोर से लेकर रणनीती तक की जो कहानिया है वो इतनी दिल्चस्प हैं कि आप अगर ये किस्तान नहीं सुनेंगे तो कम से कम मुझे लगता है कुछ दिनों के बाद मेरी नजर पर आप सवाल उठा देंगे तो मुझे लगा कि प्राइम टाइम में आप इन तमाम हुनरमन खिलाडियों से मिलिये और इनके किस्ते कहानियों को जानिये ये अच्छा रहेगा ताकि हम क्रिकेट के बारे में जो खुद को घोशिक करते हैं कि हम क्रिकेट से बहुत प्यार करते हैं हम में ये पता चल सके कि बहुत कुछ ऐसी भी है, इस खेल के बारे में ऐसी चीजे भी हैं, जो हम नहीं देखते हैं, तो इसलिए जो हम नहीं देखते हैं, वो हम ठीक से एक बार और देख लें, इसलिए हम तमाम खिलाडियों का आप दर्शकों की तरफ से स्वागत करते हैं, हमारे साथ मौझूद है पूरी टीम और Blind Cricketers जो Association है यहाँ पर महांतेश जी है वो Vice President है दुनिया भर के Blind Cricket Association के भी और हिंदुस्तान में General Secretary भी है 1998 से ये Cricket प्रतियोगीता हो रही है चार बार हो चुकी है हिंदुस्तान ने पाकिस्तान को हराया जो पाकिस्तान पिछली बार जीता था शेखर नायक है हमारे साथ इसके जो कप्तान है लेकिन बाकी भी खिलाडियों के बहुत किसे दिल्चस्प है कोच है मैनेजर है इस पूरे पैनल में बैटे हुए हैं लंबी चौड़ी टीम है मैं Cricket के बारे में इतना ही जानता हूँ काफी कुछ पर्चा बना कर लाया हूँ इनके स्कोर के बारे में तो माफी के साथ शुरुआत करना चाहते हैं शेखर आपसे कि पहले तो बहुत सारे दर्शक यह नहीं समझ पाते हैं कि जो Blind Cricket होता है उसमें देखने की क्या कैटेगरी है क्या बिल्कुल ही नहीं देखने वाले तीन कैटेगरी होते हैं एक उसको हम B1, B2 और B3 कहा जाता है जैसे B1 लोग जैसे कुछ भी नहीं दिखता है 100% ब्लाइंड रहते हैं वो लोग चार प्लेर्स खेलेंगे एक टीम में और पूरा जो फोड़ा भी नहीं आएगा और B2 कैटेगरी दोसु कैंसी अप्टू 3 मीटर्स वो लोग तीन प्लेर्स खेलेंगे एक टीम में और जो B3 कैटेगरी बताया में कि पार्शली साइटेड जो वो लोग चार मेंबर्स खेलेंगे उनको करीब 6 मीटर्स के आस-पास दिखाई दिएगा तो ऐसा फोर टीफ फोर इस एक टीम बनता है तो इसमें दो लोग हो गया है कि एक कैटेगरी होगे जिनको कुछ दिखाई देता है और इनको कुछ दूर में यहाँ पे जो में गेम का जो यह है जो हम जो आवाज करने वाले बाल यूज करते हैं तो जो टोटाली ब्लेंड रहेंगे वो लोग वो आवाज के ऊपर ही खेलेंगे और जैसे बैटिंग करते समय उनको जो हेल्प रनर दिया जाएगा और जो बोलिंग जो कोटा है 100 परस और जैसे अभी बैटिंग में जैसे हमारा जो तीन कैटेगरी बताया उसमें से सर्कल मेंटेन करना पड़ता है पर एक्जामपल अभी जो ओपनिंग बी टू और बी तरी दोनों दिखने वाले ओपनिंग गए कोई एक आउट हुआ तो जो बचा हुआ कैटेगरी बी जाना च करेगा तो जो बैटिंग और बोल्ड हो गया तो दोनों यह की आवज करेगा चो उसको हम पेचानने के लिए हम लोग मेटल का इविकेट यूज करते हैं अगर बैट से बैटिंग करेगा तो अलग साउंड आएगा समझ रहूं आपके जवाब से कि यह खेल कांद से खेला जिसमें आवाज के बहुत सारे कैटेगरी हैं नजर के साथ-साथ कि मेटल का विकेट हो लेकिन अगर किसी ने च्छका मारा या इधर-ओधर बाउंडरी के जो डाम होते हैं स्क्वाइर कट मार दिया या सीधा लेग में मार दिया ओफ में मार दिया तो फिर उसमें कैसे पत को स Cott कर लेते हैं अर यहां पे जो मैन रोल है कीपर का जिसे यह कीपर बैस्मान बैच करते ही कीपर बॉलेगा स्क्वारर लेग जो प्लेस पे वो फीडर है वो थोड़ा जागरत हो जाएङगा तो और जिसे बोलिंग करते से उम्हें अभी नॉर्मल UH स्ट्रिम में अगर करने के लिए रडी हो जाता है यहां पे हम लोग करते है बैस्पन अर्यू रेडी आर नाट हम पुछते हैं अच्छा बैस्पन को रेडी पूछते हैं वह यह बोलने के बाद हम प्ले करके बोल करते हैं ठीक है तो एक बात क्या कभी ऐसा हुआ कि जिसे बिलकुल दिखाई नह देता और उसने गेंद कैच कर लिया बहुत बढ़िया यह है बहुत ऐसा बहुत सारा बार कैच हुए है और यहां पर और एक चीज है कि जो बीवन कैटेगरी के लिए थोड़ा गेम में ज्यादा सपोर्ट है अच्छा यानि कि अभी जो वन बॉंस कैच उनको अलोड है जिसे अधान में में इंड्या और सब्सक्राइब कर रहा था जब में बैटिंग कर रहा था मेरा टोटली ब्लेंड ने कैच ले लिया था उसको यहां पे लगया यहां पे लपके बेट गया इसा भी हो सकता है वह मतलब पहली बार ऐसा हुआ हो ऐसा नहीं कम होता है रहार कि कोई लेकिन आप जैसे बोलते हैं कि फाइन लेक की तरफ शॉट गया है तो वह उदर का खिलाड़ी बिल्कुल तैयर हो जाएगा वह ले लेता है पर ऐसी जानकारी और देते रही है ताकि हमारे दर्शक आपके खेल से जादा जुड़ें और आप लोगों से भी यह जो मैस था इस अश्चान ने 389 ना तीनसे नवासी रनों का चैलेंज दिया था आप लों को यह आखरी वक्त में हुआ क्या था जब पहला विकेट जब आपका दो रन पर गिर गया था वहां पर अचली क्या दा कि हां इंडिया तो वैसे ही चेस करने में नंबर वन है अच्छा तो हमारे तेम कुछ नहीं है आ अमसा तो टीम हरे बहुत स्टोग है ने ख में प wiping बोलिंग्स सब कुछ सकते सीच आप मैं आरे पास पूरी बोलिंग भी है फुल बैटिंग है आँ है फूरा किक्व स्टर्ट है यंद्री आपकोने विस पार बदलाव हुआ कि आपको आ लोग जोग क आपने और अजय ने मिलकर कोई तैक ही कि कि अब जीतना है दस रंग का एवरेज हो और चालिस ते ओवर में तीन सो नवासी रंग है बंढ़ा कम है मेरे हिसाब से यह देखके तो लगता है कि आप लोग आट सो भी बना सकते थे ने ने अपना स्कोर को मितलब अपना रंड लेकर चला अभी इसी ने कहा कि कोच साब अदम खेल की जान है तो कोच साब आप अपना नाम भी बताईएगा और क्या ऐसी रणनीती आप लोगों ने बनाई कि जो वो वैसा ही तनाव का शंड था मैं समझ सकता हूं कि तब वो गली मुहलों पर लोग नाखुन काटते हुए टीवी नहीं देख रहे होंगे ये मैच हो रहा है हमारी टीम अब जीतेगी की नहीं जीतेगी लेकिन कोई बात तनाव में होगे कि इतना बड़ा स्कोर है इसको पूरा कर पाएंगे की नहीं कर पाएंगे क्या आपकी टीम ने कभी इस स्कोर को कभी चुआ था और इसकी क्या खास रणनीती आपने बनाई कि उस वक जब खेल चल रहा था अमारा टीम का प्लान था कि टॉस चितने के में है तो पाएंगे है उपकी निचेरी बड़ा हें अंट कर देंग लिए झाल आविए ये प्रकाश और अवर और थिव दरते हैं उसको अवरी स्वाश्बेकलिंग बैस्वें एक निव रखना है रसे रसे की थे तरह अवर। इंटार टीम पानिक तो मैंने दीपक को बुलाया था कभी वो बुपनी नहीं केला था दीपक भाई I've seen you some strokes very good strokes and I want somebody who can get a good start without losing the main batsman so I called captain and I called Deepak and said you both open the innings today we'll completely अपतास अपने नहीं भेजाओ नहीं भेजाओ नहीं भेजाओ नहीं भेजाओ completely strategy to change किया था मैंने दीपक को बोलाता Deepak, तु बोट बोल राता कि मैं एरो बनना और पाकिसान को मारना है आज ही तेरा चांस है अज ही तेरा चांस है अज ही तेरा चांस है अज ही तेरा चांस है मैंने बोला Deepak your chance for becoming a hero of India is today and you do it for us I said इसने इतना serious लेलिया of course they controlled him by bowling on the left side but in three years, they were completely shocked the fact that you have forgot to be Prakash yes, Prakash he started doing Prakash for our profit as he was speaking it was not important for us but he gave us a rent Deepak, you're from Haryana Sonipat and when you started playing cricket are you in B1, B2 or B3 तो घरवालों ने आपको वैसे ही देखा जैसे कोई बहुत अच्छा खेल रहा हो सहवाग डजब गड़ का नवाब समझ रहे हो उस तरह से देखा अभी जैसे जब मैंने शुरू में फर्स्ट टाइम स्टार्ट किया था तो काफी घरवालों की तरफ से काफी स्पोर्ट मिला तो फर्स्ट टाइम पर मैंने अपना स्कूल लेवल में स्टार्ट किया था इसके बाद हरियाना टीम में अगे मेरे को और फिर इदर हमारा इंडिया टीम में मेरे को कभी इस खेल के दोरान आपको लगा कि आपको कोई चीज रोक रही है जो आप नहीं खेल सकते हैं बढ़ कमी का होना मतलब आप देख सकते हैं लेकिन और लोगों की तुलना में थोड़ा कम दिखाई देता है कभी आपको लगा कि उसकी वज़ा से आप खेल में वह मास्टरी नहीं कर पा रहे हैं जो तिंदुलकर के पास है या सेहवाक के पास है या द्रविड के पास है स्टाइल अधरिये में शॉट में इन सब चीजह अंगये इसा दर कुछ नहीं लगा मेरे को कि पर ब्लाइंड किर्केट थोड़ा है नॉर्मल किर्केट से बहुत अलग है अलग है ऐसा जीएदा लोग जीतना व्मारे कृकेट में मेहनत करना पड़ता साहएद उन लोगों को इतना न या फिल्डिंग हर चीज मतलब सुनके ही करना पड़ता है और बैटिंग में भी बीवन का बहुत एमरोल होता है क्यों उसका एक रण का डबल रण मिलता है अपने सांथी खिलाडी को बीवन, बीटु, बीथरी से बुलाते है या इपाक प्रकाश देख इसको नाम से बुलाते हैं आपको सरेला रहे तए चेश्मी में आप को आपके बगल में कौन अजय अच्छा आप दोनों ने धूम मचाया है ना कितना रंड बनाया आप मैं 74 नाट अजय आप कहा से हैं अजय रेड़ी मैं आंधरप्रदेश आंधरप्रदेश दस राज्य के लोग है ना इस टीम में पूरा हिंदुस्तान अभी तो और दिल अच्छा डिसिप्लेन था हम लोग फुल रिलेशन मेंटेन करते क्योंकि टीम एक साथ रहना तो फैन्मी तरफ रहना तो मैं यह जानना चाहता हूं कि आपने पाकिस्तान के गेंदबाजों के खिलाफ अच्छा प्रदेशन किया तोड़ा आपने दर्श्कों के लिए में ज जा सब्टवल में फैनल में फैनल में पाल अजया प्रदेशन करें में थांच्छा बन घाया अब फैनल में पाकिस्तान करा हैं मुझ कॡ dudohon 12 में पाकिस्तान करया हम लोग ちामियन बन गया, अभी o desait divided T20 में दोनों में इंडिया थाप रहना अभी यह बार हम लोक त्रक्र कि रीच हो गया वेका साफ हावार कोच अभी धोनी की टीम जैसे मालूम पड़ते हैं पहले टीट्वेंटी जीतो फिर मेन वाला जीतो नहीं धोनी ने तो कुछ नहीं सिखाया ना आप लोगों को हाँ दोनी ऐसा कुछ नहीं कि हर प्लेयर के पास प्लेयर मतलब उसका गेम रह था होटे ह हम लोगों को मिला है अम लोग दिकाया जीत गया पर जब को ने आपको अपकी भी रैंकिंग चेंज कर दी बैटिंग की अभी पोरा गेम प्लान था कंग हम लोग मैंटरल रिपेर होने के लिए टापडर रश्मन राकाश बचाने के लिए आपको फसा रहे हैं कि आम लोग सोस्ता ओपनिंग जाने के लिए, एक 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 जामपल बोल रहे हैं, सेकंड ओन बेज दिया है, तोड़ा मेंटल रिपरेशन होता था इसलिए कोई सार अम लोग बोलते हैं, आप लोग तोड़ा मेंटल रिपर हो जाओ, बोलके अम लोग को साइकलाजिकली फुल मतलब बैडिंग जाना टाइम पर आम लोग को अपर कुछ भी नहीं रहेता दिमाग में, फुल फ्री, आप लोग कैसे खेल लेते हैं, तो लाखो लोग उनके पीछे चिला रहे होते हैं, दोड़ो, दोड़ो, सचेन, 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 इस आवाज के बिना कैसे वो जजवा ब बाल को पर रहे था, वही था है, सुनते हैं, गेंद के हर टपे को कि इसका अंदाजा सही है या नहीं है, है ना, सुनते है, सुनते है, सुनते है, पर कुछ सब मैं जानना चाहता हूं, कि इन सारे खिलाडियों की, जो एक स्टाइल या काबियत की जो बात होती है, जैसे हम बाकी खिलाडियों का जो में टीम है, में अपलोड भी है, लेकिन वो कहा रहा है, में टीम है तो, उन सब के एक अपनी शंता है, ये इसके लिए है, ये इसके लिए है, ये जब आप टीम बनाते हैं, तो इस तीम में आना, इन सब का आना, मतलब कितना टफ है, कितने लोगो को बीट करके यह लोग आपकी टीम में शामिल होने के लायक बने हो बिल्कुल यह सही बात है क्योंकि हमारा क्याटेगरिस हो था B1, B2, B3, so उनका चॉइस तो B1 तो 4 वना ही वना है, so they have to, they were four places and B2, B3 को जो बाकी बचा होगा है उसमें हमको शामिल करना है और आपको बात कर रहते हैं बात कर रहते हैं बिल्कुल अमारा ब्लाइन के लिए बात कर रहते हैं क्योंकि प्रडॉमिनेंटल उन लोंका स्वीप जादा होता है क्योंकि बंडर के खिलते हैं, so if you take a hundred players, 95 players who are sweepy खिलते हैं बागी कम लोगे straight केलते हैं क्योंकि बांस ज्यादा बांस नहीं होगा दिरे देर फास्ट आएगा तो हमको यह भी देखना बड़ेगा कि कौन batsman जो sweep के लगा जादा, कौन batsman straight के लगा और बोत सारी players है, like Prakash है, Ajay है, वो लोग बहुत वेंग्टेश भी है, बहुत बढ़ियां प्लेयां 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 प्लेयां, वो सब क्या करते हैं, सभी मिक्स कर सकते हैं यह प्लेएर्प के लिएंगकल रखाँ, तो कि रसमेंग थैन माला सकती हैं, बहुत भी बहुत भी है तकfa सकते हैं और भी देवेरश महेंने वो लोग फ्ल्द हैं, प्लेश सकते हैं प्लेटीएरों कि अर्या हीं ड्के दिस्च जaurais नहीं नही है कि अभी अभी एफ इफ रे एक जैसे कि गानेश मुंदुगर है तो इसका स्पेशलिटी यह बाल के चिप करना मतले कि जो आजा आजाता है वो चिप करता बाल बांडरी के उपर जाता है पागिस्तान का वरी फेवरेट श्रोक है हो So they hit sixes by using those cheap shots. And so we have to plan in a normal cricket coach's job would be to be outside and just say what is happening. But in a blind cricket coach is a non-playing captain not only decides the team. Chief, when a company decides when you start the match, you can decide. I can be in the crowd, I can be in the ground outside. मे Auntya जो मोची। मुदर्वार जान से हो से jointCu जotion जाती होतने में की में काटने काते काटन? जात जाती हुच, जाती हुच हुच है जाती है में जाती हुच है